हाय फ्रेंड्स, आज एक जॉब नोटिफिकेशन आई है broadcasting broadcast engineering construction India limited का, यानी B E C I L तरफ से नोटिफिकेशन आई है, जिसमें आपको बहुत सारी बहुत सारी पोस्ट वैकेंसी आई है। आइए हम बात एक एक करते सब सारे पोस्ट के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम पहले बारे में बात करते हैं। ओपन हो रहा है अभी। इसमें जो वैकेंसी निकली हुई है मैनेजर डिजिटल मार्केटिंग में निकली हुई है। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो B tech I T M tech I T और M B C M B A के लिए निकली हुई है। इसमें एक्सपीरियंस पाँच साल एक्सपीरियंस मांगी गई है। सैलरी जो आपकी होगी बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये होगी। जो दूसरी पोस्ट निकली हुई है डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव के लिए निकली हुई है। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो बी टेक और B C M C M B A होना चाहिए। इसके साथ साथ टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जिसमें आपको सैलरी मिलेगी वो सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगी। अप्लाई करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन डाल दूँगा, वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। जो last date last date apply करने का वो इकतीस दिसंबर 2020 तक है। हाउ टू अप्लाई का सारा प्रोसीजर यहाँ पे देख रहे हैं आप, एक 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 करके पूरा आप रीड कर सकते हैं। जो एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है वो जनरल के लिए साढ़े सात सौ रुपये है एंड ओबीसी के लिए भी साढ़े सात सौ रुपये है, एस सी एस टी के साढ़े चार सौ रुपये है एंड वुमेन के लिए भी साढ़े सात सौ रुपये है, पी एच के लिए आपको साढ़े चार सौ रुपये है। जो दूसरी पोस्ट निकली है, आइए हम उसके हैं। इसका जो स्टार्टिंग डेट है अठारह दिसंबर 2020 से लेकर लास्ट डेट है इकतीस दिसंबर 2020 तक है। ये दूसरी पोस्ट निकली है इन्वायरमेंटल साइंटिस्ट के लिए निकली हुई है। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी है PhD experience in air quality management के लिए होना चाहिए। जो सैलरी होगी आपकी साठ हज़ार पर मंथ होगी। इसके अलावा प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए इसमें आपको बीटेक विद पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, एम टेक ये होना चाहिए इन्वायरमेंटल फील्ड से। इसमें जो सैलरी होगी साठ हज़ार पर मंथ होगी। तीसरी जो पोस्ट निकली है कंसल्टेंट लीगल वन के लीगल निकली है एक पोस्ट पे। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो L L B with three year experience होना चाहिए। इसमें सैलरी मिलेगी साठ हज़ार पर मंथ होगी। जो चौथी पोस्ट निकली है सेक्रेटरियल असिस्टेंट के लिए निकली हुई है। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है graduation any field with two year experience in central state government से होना चाहिए। इसमें जो मंथली सैलरी होगी आपकी फोर्टी थाउजेंड पर मंथ होगी।
अप्लाई करने का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। ये सारे प्रोसीजर दे रखे हैं, आप अप्लाई करने से पहले सारे प्रोसीजर को रीड कर सकते हैं अच्छी तरह से। जो तीसरी पोस्ट निकली हुई है, आइए उसके बारे में हम बात करते हैं। तीसरी जो पोस्ट निकली कंसल्टेंट इलेक्ट्रिकल वन, इलेक्ट्रिकल निकली हुई है एक पोस्ट पे, ऐसी पेट्रेबल के लिए निकली हुई है। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है, an officer for minimum assistant engineer level junior engineer retired from an analogous post central state government PSU and below the age of 65 years and having working experience in electrical works. यानी आपकी एज 65 से बेलो होना चाहिए और इस फील्ड में आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, इलेक्ट्रिकल वर्क अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। या must pass diploma degree in electrical engineering from recognized university institute and should have minimum आठ year experience in working experience in electrical work plan pertaining to civil engineering project के लिए अच्छी आठ ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए और इसे क्वालिफिकेशन होना चाहिए और Diploma या डिग्री होना चाहिए इलेक्ट्रिकल से। इसमें वो सैलरी होगी पैंतीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार पर मंथ होगी, अकॉर्डिंग टू आपके क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग होगी। इसकी अप्लाई करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। जो तीसरी पोस्ट निकली हुई है उसका स्टार्टिंग दस दिसंबर है और लास्ट डेट है आपका सत्ताईस दिसंबर तक लास्ट डेट है। आइए उसके बारे में हम बात करते हैं। जो पहली पोस्ट निकली है प्रो, प्रोग्राम असिस्टेंट के लिए निकली हुई है, इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई ग्रेजुएट फ्रॉम एनी ग्रेजुएट होना चाहिए। नंबर ऑफ पोस्ट जो निकले एक पोस्ट पर निकली हुई है, सैलरी आपकी उन्नीस हज़ार बत्तीस रुपये होगी। जो दूसरी पोस्ट निकली डाटा एंट्री ऑपरेटर निकली हुई है, इसमें आपकी जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो टेन प्लस टू होना चाहिए। तीन पोस्ट वैकेंसी निकली है, सैलरी जो आपकी हुई है सत्रह हज़ार चार सौ अंठानवे रुपये होगी। तीसरी जो पोस्ट निकली हुई है लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए निकली हुई है, इसमें जो सैलरी होगी टेन प्लस टू होना चाहिए। इसके अलावा कंप्यूटर नॉलेज भी होना चाहिए। दो पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है और ये सैलरी होगी सत्रह हज़ार चार सौ अंठानवे पर मंथ होगी। जो चौथी पोस्ट निकली हुई है वो ऑफिस अटेंडेंट के लिए निकली हुई है, इसमें एट पास होना चाहिए या टेंथ पास भी चलेगा। तीन पोस्ट वैकेंसी निकली, इसमें सैलरी जो आपकी होगी पंद्रह हज़ार चार सौ रुपये होगी। जो पांचवी पोस्ट निकली है लैब अटेंडेंट के लिए निकली हुई है, इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है टेन प्लस टू होना चाहिए। नंबर ऑफ़ वैकेंसी की बात करें, तीन पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है। सैलरी होगी सत्रह हज़ार चार सौ अंठानवे रुपये होगी। जो छठी पोस्ट निकली है अनाटोमी डिस्ट्रक्शन हॉल अटेंडेंट के लिए निकली हुई है। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी है टेन प्लस टू होना चाहिए। विद साइंस से होना चाहिए। दो पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है। इसमें सैलरी होगी सत्रह हज़ार चार सौ अंठानवे रुपये होगी। जो सातवीं पोस्ट पोस्ट सात, जो सातवीं वैकेंसी निकली वो लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए निकली हुई है। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है बीएससी होना चाहिए। चार पोस्ट चार पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है। जो आठवीं पोस्ट निकली जूनियर वार्डन के लिए इसमें टेन प्लस टू क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए। इसमें दो मेल के लिए और दो फीमेल के लिए सैलरी जो आपकी होगी सत्रह हज़ार चार सौ अंठानवे रुपये होगी। जो लास्ट डेट है अप्लाई करने का सत्ताईस दिसंबर 2020 तक है। अप्लाई करने का सारा सा प्रोसीजर यहाँ पे दे रखा है, आप अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं अप्लाई करने से पहले। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। आइए दूसरी वैकेंसी के बारे में बात करते हैं। इसमें जो निकली, जो पहली पोस्ट निकली वो सैनिटरी इंस्पेक्टर ग्रेड टू के लिए निकली हुई है। टोटल पोस्ट अठारह पर निकली हुई है, जो आपकी एज होना चाहिए मिनिमम अठारह से लेकर पच्चीस साल के बीच होना चाहिए। क्वालिफिकेशन के बाद टेन प्लस टू होना चाहिए and healthy sanitary inspector course होना चाहिए वन ईयर की। जो सैलरी आपकी हुई उनतीस हज़ार दो सौ रुपये होगी। जो दूसरी पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली वो मैनीफोल्ड टेक्नीशियन के लिए निकली हुई है। आठ पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है, जिसमें एज चाहिए आपकी पच्चीस से लेकर पैंतीस साल होना चाहिए। जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है आपके ten plus two with seven seven experience होना चाहिए। एंड ट्रेड सर्टिफिकेट ऑफ़ और ITI diploma in mechanical engineering with five year experience होना चाहिए in medical gas pipeline system in दो दो सौ बेडेड हॉस्पिटल का। इसमें सैलरी होगी उनतीस हज़ार दो सौ रुपये होगी। जो तीसरी पोस्ट के लिए वो कैशियर के निकली हुई है। तेरह पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है। जो एज आपकी एज लिमिट जो होनी चाहिए, इक्कीस साल के से लेकर तीस साल तक होनी चाहिए। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी है degree in commerce of recognise university of और इस इक्विवेलेंट होना चाहिए। And at least three experience in handling account work as government होना चाहिए। जो इसमें आपकी सैलरी मिलेगी, पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ होगी।
जो चौथी पोस्ट निकली इलेक्ट्रिशियन के लिए निकली हुई है छः पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है। जो आपको एज लिमिट होना चाहिए थर्टी फाइव ईयर बेलो होना चाहिए। इसलिए क्वालिफिकेशन मांगे वो टेंथ पास होना चाहिए या I T diploma certificate in electrician trade से होना चाहिए या electrical supervisory certificate of competency and practical experience of five year in erection and running maintenance of different type of H T and L T electrical installation including U G cable system होना चाहिए। इसमें भी सैलरी होगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ होगी। जो पाँचवीं पोस्ट निकली स्टेनोग्राफर के लिए निकली हुई है। चौंतीस पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है। एज लिमिट की बात करें तो अठारह साल से लेकर सत्ताईस साल तक होनी चाहिए। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगेंगे वो ट्वेल्व पास होना चाहिए। और matriculation equivalent qualification from recognise university and five experience होना चाहिए। And skill test norms duration ten minute की होगी। And speed typing eighty word per minute होना चाहिए। ट्रांसपिरेशन पचास metres and English and sixty five M T S Hindi होना चाहिए। ओनली ऑन कंप्यूटर के लिए। जो सैलरी आपकी कोई पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ होगी। जो छठी पोस्ट निकली असिस्टेंट लॉन्ड्री सुपरवाइजर के लिए निकली हुई है। इसमें आपकी एज लिमिट की बात हो तो अठारह साल से लेकर तीस साल तक होनी चाहिए। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी है वो टेन प्लस टू होना चाहिए। Diploma पर होगा आपका। जो आपकी सैलरी होगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ होगी। जो साथी पोस्ट निकली है सिक्योरिटी कम फायर जमदार के लिए निकली हुई है, जिसमें एज लिमिट की बात हो तो अठारह साल से लेकर तीस साल तक होनी चाहिए। इसमें के लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी वो टेन प्लस टू मांगी गई है। जो आपकी सैलरी होगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ होगी। जो आठवीं पोस्ट निकली है वो मॉडलर के लिए निकली हुई है। चौदह पोस्ट वैकेंसी निकले हुए एज लिमिट की बात हो तो इक्कीस साल से लेकर पैंतीस साल तक होनी चाहिए। जो इसके लिए क्वालिफिकेशन मांगी है diploma certificate in fine arts and commercial arts modelling from recognise institution university with two year experience in illustration and modelling in the concern department होना चाहिए। और matriculation with five year experience in concern department of medical college से होना चाहिए। जो कि सैलरी उनतीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ होगी। जो नई पोस्ट निकले जूनियर स्केल स्टेनो स्टेनो निकली हुई है। इसमें आपकी एज लिमिट होना चाहिए इक्कीस साल से लेकर तीस साल तक होनी चाहिए। इसलिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो ट्वेल्व पास होना चाहिए। सैलरी की बात करें तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ होगी। जो दसवीं पोस्ट में जूनियर वार्डन के लिए निकली हुई है, इसमें दस पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है। एज लिमिट की बात करें तो तीस साल से लेकर पैंतालीस साल तक होनी चाहिए।
क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएशन होना चाहिए एंड टू ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए, जबकि सैलरी उन्नीस हज़ार उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ होगी। जो ग्यारह पोस्ट निकली है ऑपरेटर निकली हुई है, इसमें आपकी एज लिमिट जो होना चाहिए अठारह साल से लेकर तीस साल तक होनी चाहिए। जो आपकी सैलरी होगी उन्नीस हज़ार होगी। एंड क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ और I T Diploma होना चाहिए। जो बारहवीं पोस्ट में प्लम्बर के लिए निकली हुई है, इसमें एज लिमिट की बात अठारह साल से लेकर तीस साल तक होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की बात करें तो I T I diploma होना चाहिए एंड फाइव फाइव ईयर पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जबकि सैलरी होगी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ होगी। तेरहवीं पोस्ट वायरमैन के लिए निकली हुई है, इसमें एज लिमिट की बात बात करें तो अठारह साल से लेकर तीस साल तक होनी चाहिए। एंड जो आपकी सैलरी होगी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ होगी। जो चौदहवीं पोस्ट निकली है लोअर अपर डिवीजन क्लर्क के लिए निकली हुई है। जो एज लिमिट की बात करें तो अठा इक्कीस साल से लेकर तीस साल तक होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की बात करें तो डिग्री होना चाहिए। एंड सैलरी की बात करें तो सैलरी आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ होगी। जो पंद्रहवीं पोस्ट निकली है सोशल वर्कर के निकली हुई है। दो पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है। एज लिमिट की बात करें तो अठारह साल से लेकर पैंतीस साल तक होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेन प्लस टू होना चाहिए एंड आठ एट ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जो सैलरी होगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ होगी। जो सोलहवीं पोस्ट निकली हुई वो गैस पंप में क्या निकली हुई है। एज लिमिट के बाद एज लिमिट की बात करें तो अठारह साल तक तीस साल तक होनी चाहिए। Ten plus two science with five year experience in medical gas pipeline and system दो सौ बेड गवर्नमेंट हॉस्पिटल का होना चाहिए। और आईटीआई या Diploma होना चाहिए and three experience in medical gas pipeline के होने चाहिए। जो कि सैलरी होगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ होगी। जिस तरह पोस्ट में लाइब्रेरी अटेंड के लिए निकली हुई है, इसमें आपकी एज लिमिट की बात करें तो अठारह साल से लेकर तीस साल तक होनी चाहिए। जबकि सैलरी होगी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ होगी। क्वालिफिकेशन की बात हो तो टेंथ होना चाहिए एंड टू ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए। जो अठारह पोस्ट निकली हुई है स्टोर कीपर के लिए निकली हुई है एंड क्लर्क के लिए। एज लिमिट की बात करें तो minimum below three thirty years होने चाहिए। अब क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएशन होने से ग्रेजुएशन के साथ साथ वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। And degree degree and diploma prefer होगा आपका। एज लिमिट की बात सैलरी की बात करें तो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ होगी। जो उन्नीसवीं पोस्ट निकली है लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए निकली हुई है। एज लिमिट की बात करें तो इसमें अठारह साल से लेकर सत्ताईस साल तक होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन इसमें ट्वेल्व प्लस मांगी गई है, प्लस टू मांगी गई है। एंड मैट्रिकुलेशन भी चलेगा। And five year five year experience होना चाहिए।
इसमें आपकी सैलरी होगी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ होगी। इसे बहुत सारे पोस्ट वैकेंसी निकली हुई है। आपके लिए जो प्रेफर हो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। चूँकि अगर मैं सारा रीड किया तो काफ़ी वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं, जी एज रिलैक्सेशन बात करो तो ओबीसी के लिए पाँच फाइव ईयर होगा एंड एस सी के लिए फाइव ईयर, ओबीसी के लिए तीन ईयर तीन ईयर मिलेगा। एंड हैंडीकैप के लिए पाँच साल का एक्सपीरियंस, पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा आपको। अप्लाई करने का जो डेट है आपको दस दिसंबर से लेकर छब्बीस दिसंबर तक का डेट है। आप अप्लाई करने से पहले नोटिफिकेशन अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं। इसके अप्लाई करने का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं।